अमीर बनना है तो कम समय में डिसीजन लेना सीखो। रॉबर्ट टी कियोसाकी के पुअर डैड ने उन्हें कहा कि उन्हें उनके फ्रेंड माइक के डैड से पूछना चाहिए कि पैसे कैसे कमाए जाते हैं, सक्सेसफुल कैसे हुआ जाता है। तो रॉबर्ट कियोसाकी ने और उनके फ्रेंड माइक ने ये डिसाइड किया कि वो अपने रिच डैड से ये बात ज़रूर पूछेंगे कि अमीर कैसे बना जाए, पैसे कैसे बनाया जाए। रॉबर्ट कियोसाकी ने अपने रिच डैड से पूछा कि क्या वो उन्हें पैसा बनाना सिखाएंगे। इस पर उनके रिच डैड ने एक शर्त रखी और शर्त ये थी कि वो बच्चे उनके साथ काम करते हुए सीखेंगे, ना कि क्लास में बैठकर लेक्चर सुनते हुए। उन्होंने कहा कि मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि तुम्हें क्लास में बैठकर पढ़ाऊं जिसका तुम कोई प्रैक्टिकल इस्तेमाल ना कर सको। इस बात को सुनकर रॉबर्ट टी कियोसाकी ने और माइक थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए। वो समझ नहीं पा रहे थे कि उन्हें हाँ कहना चाहिए या नहीं। उन बच्चों की कंफ्यूजन देखकर उनके डैड ने उनसे कहा, अगर ज़िंदगी में सक्सेस पाना चाहते हो, सफल होना चाहते हो, कम समय लेकर डिसाइड करना सीखो, जल्द से जल्द डिसीजन लेना सीखो। उन्होंने जल्दबाजी करने को नहीं कहा, पर हाँ, जितना कम समय हो सके उतने कम समय में सही निर्णय लेने की कला जिसको आती है वो ज़िंदगी में हमेशा आगे जाता है। ये उनकी सीख थी और बच्चों ने डिसाइड किया कि खेल छोड़कर सीखने का विकल्प चुनेंगे, काम करने का विकल्प चुनेंगे, ताकि उन्हें ये समझ में आ सके कि पैसे कैसे कमाए जा सकते हैं। बस फिर क्या था, बच्चे अगले दिन रिच डैड के पास पहुंच गए। उनके रिच डैड ने उन बच्चों को एक सफाई का काम दिया। अब क्योंकि उस वक्त एसी और इस तरह की चीज़ें ज़्यादा चलन में नहीं थी, तो दरवाजे मोस्टली खुले ही रहते थे, जिसकी वजह से सामान पर धूल जमी रहती थी और इस काम को उन्हें तीस सेंट मिलते थे। इस तरह से उनके पास एक भी पैसे नहीं बचते थे। वो परेशान रहते थे और एक दिन उन्होंने माइक से कहा कि मैं अब काम नहीं करूँगा, या तो वो मेरी तनख्वाह बढ़ाएं या फिर मैं काम को छोड़ रहा हूँ। उसके बाद नौ साल के रॉबर्ट टी कियोसाकी और उनका दोस्त माइक उनके रिच डैड से मिलने पहुँचे। रिच डैड के सामने बैठते ही माइक बुरी तरह से रो पड़े और उन्होंने कहा, डैड, आपने कहा था कि अगर मैं आपके लिए काम करूँगा तो आप मुझे पैसा कमाना सिखाएंगे। अपनी तरफ से मैंने पूरी तरह से पूरी ईमानदारी से काम किया है, कड़ी मेहनत की है। इस काम के लिए मैंने अपनी खेल तक की कुर्बानी दे दी और आप अपने वादे से मुकर रहे हैं।
आप मुझे कुछ भी नहीं सिखाया। लोग आपको लालची कहते हैं जो सिर्फ पैसे कमाना चाहता है, पर अपने साथ काम करने वालों का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखता। मैं एक छोटा सा बच्चा और आप मेरे साथ ऐसा बर्ताव नहीं करना चाहिए था। रॉबर्ट टी कियोसाकी के डैड ने कहा, पर मैं तो तुम्हें काम सिखा रहा हूँ। रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं कि उस वक्त वो गुस्से में थे, तो मैंने पूछा, नहीं, आप मुझे कुछ नहीं सिखा रहे हैं, बताइए मुझे क्या सिखाया? कुछ भी नहीं। आपसे सीखने के लिए मैं बस चंद सीखों के लिए तैयार हो गया और उसके बाद आपने मुझसे बात तक नहीं की। मैं आपकी शिकायत सरकार से करूंगा। हमारे देश में भी बाल श्रम कानून है, आप तो जानते ही हैं। मेरे पुअर डैड सरकार के लिए काम करते हैं। इस बात को सुन करके रिच डैड ने कहा, शाबाश, अब तुम उन लोगों की तरह बोल रहे हो जो कभी मेरे लिए काम करते थे, या मैंने उन्हें नौकरी से निकाल दिया, या फिर उन्होंने खुद ही नौकरी छोड़ दी। रही बात तुम्हें कुछ सिखाने की, कौन कहता है मैंने तुम्हें कुछ नहीं सिखाया? पिछले दिनों जितना तुमने काम किया, जरा सोच कर देखो, क्या सिखाने का मतलब केवल भाषण देना या बातचीत करना होता है? हाँ, इस तरह से तो तुम्हें स्कूल में सिखाया जाता है, पर ज़िंदगी में कोई तुम्हें भाषण देकर या बातचीत करके नहीं सिखाएगा। तुम्हें उस दौर से गुजरना पड़ेगा, कठिनाइयों से जूझना पड़ेगा, अपना रास्ता खुद ढूंढना पड़ेगा और फिर ज़िंदगी तुम्हें सबक सिखाएगी, तुम्हें और बेहतर इंसान बनाएगी। सच ही तो है, ज़िंदगी में तमाम मोड़ आते हैं, ऐसे मकाम आते हैं जिन पर हमें धक्का लगता है, ठोकरें लगती हैं। हम उस वक्त परेशान होते हैं कि हमारे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, पर अगर ध्यान से देखा जाए तो ज़िंदगी उस झटके के ज़रिए हमें कह रही होती है कि जाग जाओ, मैं तुम्हें कुछ सिखाना चाहती हूँ। पर नौ साल के रॉबर्ट टी कियोसाकी को ये बड़ी बड़ी बातें समझ नहीं आई हैं। तब उनके रिच डैड ने फिर से कहना शुरू किया, अगर ज़िंदगी तुम्हें कुछ सबक सिखाए तो तुम्हें उसे सीखना चाहिए, क्योंकि अगर तुम उससे वो सबक नहीं सीखते तो पूरी ज़िंदगी तुम्हारी ये ज़िंदगी लगातार तुम्हें ये धक्के देती रहेगी। अपनी जॉब रहते हुए तुम अगर उसकी मुसीबतों से सबक लोगे, समझदार समझदार, अमीर और सुखी इंसान बन सकते हो। पर अगर तुम ये नहीं सीखते तो ज़िंदगी भर अपनी प्रॉब्लम्स के लिए अपनी नौकरी कम सैलरी पे या फिर अपने बॉस को कोसते रहोगे और हमेशा उम्मीद करते रहोगे कि कोई और आए और तुम्हारी सैलरी बढ़ाए और तुम्हें सुख दे, जो कि पॉसिबल नहीं है।